जी नमस्कार दोस्तों, मैं अपने चैनल एसएफ क्लासेस के माध्यम से टेंथ क्लास के बिहार बोर्ड की तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कराऊंगा। सभी सब्जेक्ट का objective question chapter wise बताने जा रहा हूं। इस वीडियो में हिस्टोरी के chapter नंबर 1 का यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय पाठ से 40 objective questions लाए हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं।
अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। क्वेश्चन नंबर एक है, गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? ऑप्शन ए है सिपाही, बी किसान, सी जमींदार, डी नाविक। दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा डी नाविक। गैरीबाल्डी दोस्तों पेशे से नाविक था। क्वेश्चन नंबर दो है, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? ऑप्शन ए है Mazzini, B Bismarck, C Hitler, D William प्रथम। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिस्मार्क। अब क्वेश्चन नंबर हम तीन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, वियना कांग्रेस के द्वारा फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना की गई थी? इसका ऑप्शन है A Habsburg, B Bourbon, C Orleans, D जारशाही। इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी बुर्बो। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर की चार तरफ, चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है, सन 1870 में फ्रांस और प्रशा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? A Sadowa, B Sedan, C Sedan, D Frankfurt. इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सेडान सी। अब हम चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, यूरोपवासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? ऑप्शन ए है यूनान, बी तुर्की, सी इंग्लैंड, डी जर्मनी। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए यूनान। इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? ऑप्शन ए है ए अमेरिका, बी उत्तरी अमेरिका, सी यूरोप, डी पश्चिमी एशिया। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी यूरोप। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात, सात की तरफ। बिस्मार्क निम्न में से क्या था? ए कवि, बी संगीतज्ञ और सी नाटककार, डी कूटनीतिज्ञ। इसमें बिस्मार्क दोस्तों बिस्मार्क दोस्तों हो जाएगा डी कूटनीतिज्ञ था। मेटरनिख कौन था? आ क्वेश्चन नंबर आठ है, मेटरनिख कौन था? ए प्रासा का चांसलर, बी ऑस्ट्रिया का चांसलर, सी फ्रांस का सम्राट, डी रूस का सम्राट। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी ऑस्ट्रिया का चांसलर था।
क्वेश्चन नंबर नौ है, चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ संपन्न हुए? A Austria, B Germany, C Italy, D England. इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी इंग्लैंड। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? काउंट काबूर ने विक्टर इमैनुअल को किस पद पर नियुक्त किया था? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री, बी गृह मंत्री, सी फ्रांस में राजदूत, डी सेनापति। इसमें है दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए प्रधानमंत्री। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ। ग्यारह है, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? दोस्तों ऑप्शन ए है अठारह सौ छाछठ, बी अठारह सौ चौंसठ, सी अठारह सौ सत्तर और डी अठारह सौ इकहत्तर है। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी अठारह सौ इकहत्तर। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, लाल कुर्ती की टुकड़ी का गठन किसने किया था? A Bismarck, B Garibaldi, C Cavour ने, डी मेजनी ने। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी गैरिबाल्डी ने। मेटरनिक कौन था? मेटरनिक दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा ए फ्रांस का सम्राट, बी फ्रांस प्रसा का चांसलर, सी ऑस्ट्रिया का चांसलर, डी रूस का जार। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑस्ट्रिया का चांसलर था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। चौदह, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है रूस को, बी है तुर्की को, सी है जर्मनी को, डी है यूनान को। इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी तुर्की को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, किस संधि द्वारा जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? ए डेनमार्क की संधि द्वारा, बी प्राग की संधि द्वारा, सी फ्रैंकफर्ट की संधि द्वारा, डी गैस्टिन की संधि। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा फ्रैंकफर्ट की संधि द्वारा, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, नेपोलियन ने जर्मनी में किस संघ की स्थापना की? ए राइन संघ, बी ट्रांसपेडेन संघ, सी सेसेल्स पाइन संघ, डी इनमें से कोई नहीं। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइन संघ। सत्रह है क्वेश्चन नंबर, प्रसा का चांसलर शासक सॉरी प्रसा का शासक कौन था? A Napoleon Bonaparte, B Napoleon three, C Victor Emmanuel, D William प्रथम। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का हो जाएगा डी विलियम प्रथम।
चलते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। कार्बोनरी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? दोस्तों इसका ऑप्शन है 1810, 1815, 1848, 1830। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1810। कार्बोनरी का स्थापना 1810 ईस्वी में हुआ था। यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? ए काबुल ने, बी गैरिबाल्डी ने, सी बिस्मार्क ने, डी मेजनी ने। दोस्तों आपका इसमें आंसर हो जाएगा डी मेजनी ने। अब हम चलते क्वेश्चन नंबर बीस की तरफ। जर्मनी एवं इटली के एकीकरण के समय फ्रांस का शासक कौन था? A Napoleon Bonaparte, B Victor Emmanuel, C Napoleon three, D William प्रथम। दोस्तों जर्मनी के एकीकरण के समय फ्रांस का जो शासक था वो नेपोलियन थ्री था। इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। अब हम चलते क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ। यंग इटली का संस्थापक कौन था? A Mazzini, B Garibaldi, C Bismarck, D Cavour. इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए मेजनी। यंग इटली की स्थापना जो संस्थापक था दोस्तों ये मेजनी ने किया था। सेडोवा के युद्ध के में किसकी पराजय हुई थी? सेडोवा के युद्ध में किसकी पराजय हुई थी? ऑप्शन ए है सार्डिनिया की, बी ऑस्ट्रिया की, सी प्रसा की और डी नेपल्स की। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रिया। इसमें सर दोस्तों हो जाएगा ऑस्ट्रिया। सेडोवा के युद्ध में पराजय ऑस्ट्रिया को हुई थी। इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन था? ऑप्शन दोस्तों इसका है ए रूस, B Austria, C Prussia, D England. Italy एवं जर्मनी के जो एकीकरण के जो विरुद्ध था वो देश था बी ऑस्ट्रिया। किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हुआ? ऑप्शन ए है क्रीमिया का युद्ध, बी है सेडोवा का युद्ध, सी है प्रसाद, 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 प्रसाद के डेनमार्क युद्ध और डी है सेडान का युद्ध। इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सेडान का युद्ध। इसमें सी दोस्तों गलत से लिखा गया है। पच्चीस क्वेश्चन नंबर पच्चीस की तरफ चलते हैं। हंगरी की भाषा क्या थी? ए इतालवी, B Polish, C Magyar, D French. इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा मैग्यार। जो ऑप्शन नंबर इसका आंसर हो जाएगा सी, हंगरी की भाषा जो थी मैग्यार थी। जर्मनी के एकीकरण के लिए बिस्मार्क ने कितने युद्ध किए? दोस्तों एक, बी दो, सी तीन, डी चार। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा सी तीन। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ चलते हैं। मरियान किस देश के राष्ट्रवाद की प्रतीक थी?
ए फ्रांस, बी रूस, सी इटली, डी जर्मनी। दोस्तों तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्रांस। अट्ठाईस, वियना कांग्रेस के द्वारा कौन राष्ट्र सम्मिलित नहीं था? A Britain, B France, C रूस, डी जर्मनी। दोस्तों आपका इसका आंसर हो जाएगा जर्मनी, ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस की तरफ। यूनान के यूनान के स्वतंत्र संग्राम में किसकी पराजय हुई थी? ऑप्शन नंबर ए है तुर्की की, बी रूस की, सी फ्रांस की, डी यूनान की। दोस्तों इसका ऑप्शन हो जाएगा ए तुर्की की। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीस है, यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहा जाता था? ऑप्शन ए है इटली को, बी फ्रांस को, सी हंगरी को, डी यूनान को। इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीस का जो हो जाएगा option A D sorry D यूनान हो, हो जाएगा। एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ था? ए ऑप्शन है सत्रह सौ सात, बी है अठारह सौ सत्रह सौ अट्ठासी, सी अठारह सौ सात, डी सोलह सौ अट्ठासी। इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों डी सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में एक्ट ऑफ यूनियन पारित हुआ था। नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? ऑप्शन ए है सत्रह सौ नवासी, बी है सत्रह सौ इक्यानवे, सी है अठारह सौ एक, डी है अठारह सौ चार। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा डी अठारह सौ चार। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, नौ गुएल्फ आंदोलन कहाँ संपन्न हुआ था? ऑप्शन ए है Italy, B France, C Britain, D Germany. आपका दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा नौ गुएल्फ आंदोलन कहाँ हुआ था तो हो जाएगा इटली में। युवा इटली संस्था का विकास किसने किया था? ए मेजनी ने, बी गैरीबाल्डी ने, सी काउंट काबूर ने, डी बिस्मार्क ने। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा मेजनी ने। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। किस संधि द्वारा स्वतंत्र यूनान की स्थापना हुई? ए वियना संधि की, बी कुस्तुनिया की संधि, सी प्राग की संधि, डी एड्रियानोपोल की संधि। इसमें दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी कुस्तुनतुनिया की संधि द्वारा स्वतंत्र यूनान की स्थापना हुई थी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस की तरफ। सार्डिनिया पीडमाउंट का शासक कौन था? ए विलियम प्रथम, B count Cavour, C Napoleon three, D Victor Emmanuel. इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा option number D Victor Emmanuel. Sardinia Piedmont का शासक था जो आपका आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर अब सैंतीस की तरफ चलते हैं दोस्तों। मेजनी का संबंध किस गठन से था? ए लाल सेना, B Carbonari, C Philip हेटारिली हेटारियारिया हेटारियारिया D diet. इसका ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों बी कार्बोनरी। अब चलते क्वेश्चन नंबर अड़तीस की तरफ। जालवेराइन की स्थापना किस राज्य ने की? ऑप्शन ए है दोस्तों Prussia, B Austria, C Sardinia, D France. अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस की तरफ। जालवेराइन एक संस्था थी। जालवेराइन एक संस्था थी दोस्तों, सॉरी भूल गए, अड़तीस का आपका जालवेराइन की स्थापना जो किस राज्य में हुई थी उसका ऑप्शन ए हो जाएगा दोस्तों प्रासा। उनतालीस है जो जालवेराइन एक संस्था थी, ए क्रांतिकारियों की, बी व्यापारियों की, सी विद्वानों की, डी पादरी सामंतों की। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा बी व्यापारियों की। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की तरफ। अठारह सौ उनतीस ईस्वी की एड्रियानोपल की संधि किस देश के साथ हुई? ए तुर्की, बी यूनान, सी हंगरी, डी पोलैंड। इसका दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा ए तुर्की। जय हिंद दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अच्छी लगी तो। जय हिंद दोस्तों।